हेलो फ्रेंड्स, welcome. मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका Paper Hacker Channel में। और आज मैं आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। जी हां, खुशखबरी आपने सही सुना है। आज से मैं आपको कराने जा रहा हूं army clerk, ठीक है, army clerk के 50 के 50 पूरे प्रैक्टिस सेट जो मेरे द्वारा आपको कराए जाएंगे बहुत ही बेहतरीन तरीके से। आप इस प्रैक्टिस सेट को इस चैनल पर भी देख सकते हैं और हमारा एक स्पेशल चैनल है जो हमने अभी क्रिएट किया है, army By Paper Hacker, ठीक है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो उस पर आपको केवल army और army की ही वीडियोस मिलेंगी, army, एयरफोर्स, नेवी और इनकी सारी जो वीडियोस हैं वो आपको मिलने वाली हैं army By Paper Hacker पर, ठीक है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और army By Paper Hacker जो चैनल है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल, मिल जाएगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और आज से आप मेरे साथ जुड़े रहिए डेली, ठीक है। मैं आज से आपको डेली 50 प्रैक्टिस सेट करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए हमारा पहला प्रैक्टिस सेट शुरू करते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस सेट शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ इसकी जानकारी दे देता हूँ, ठीक है। प्रैक्टिस सेट में आपके दो खंड होंगे। कितने खंड होंगे? दो खंड होंगे। पहला जो खंड है उसमें 15 क्वेश्चन आपके जीके जीएस के होंगे, ठीक है, और जो 10 क्वेश्चन है वो मैथमेटिक्स के होंगे। और बाकी का जो दूसरा खंड है उसमें 25 क्वेश्चन होंगे जो सारे के सारे किसके होंगे? इंग्लिश के होंगे। किसके होंगे? इंग्लिश के होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले खंड 1 पढ़ेंगे, उसके बाद खंड 2 पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला शुरू करते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है हमारा, सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है हमारा कि सिंधु घाटी के जो लोग हैं वो किसकी पूजा करते थे? ए ऑप्शन है हमारा ब्रह्मा, बी ऑप्शन है हमारा विष्णु, सी ऑप्शन है हमारा पशुपति, या डी ऑप्शन है हमारा इंद्र। तो देख-, देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में ना तो ब्रह्मा जी का ही उल्लेख हुआ है और ना ही विष्णु जी का उल्लेख हुआ है, और जो इंद्र जी का उल्लेख हुआ है वो हमारा वैदिक काल से संबंधित है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही होने वाला है इसमें? पशुपति। कौन सा सही होने वाला है? पशुपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन देख लेते हैं। ए ऑप्शन है हमारा वर्ष 1785, बी ऑप्शन है हमारा वर्ष 1885, सी ऑप्शन है हमारा वर्ष 1985, या डी ऑप्शन है हमारा वर्ष 1925। तो कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी हमारी बी ऑप्शन सही है, वर्ष 1885 में। कब हुई? वर्ष 1885 में। अब कांग्रेस पढ़ रहे हैं तो कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? पता ही होगा आपको, ये की गई थी आपकी ए ओ ह्यूम द्वारा। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम द्वारा। और इसका जो पहला अधिवेशन है वो कहाँ हुआ था? ये हुआ था हमारा बंबई में। कहाँ हुआ? बंबई में, 1985 में ही, ठीक है। और जिसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष थे हमारे डब्ल्यू सी बनर्जी। कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? ठीक है, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि ऑस्कर कौन सी श्रेणी का अवार्ड है। जो हमारा ऑस्कर अवार्ड है वो हमारा फिल्म इंडस्ट्री का है, इंटरनेशनल फिल्म इंडस्ट्री का अवार्ड है। ये पूरे विश्व में दिया जाता है, पूरी विश्व की फिल्म इंडस्ट्री को मिलाकर दिया जाता है ऑस्कर अवार्ड, ठीक है। तो ए ऑप्शन है हमारा जयंती पटनायक, बी ऑप्शन है कमलजीत संधू, सी ऑप्शन है भानु अथैया, डी ऑप्शन है हमारा नरगिस दत्त। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन इसमें सही होने वाला है? ये हमारा होने वाला है भानु अथैया। पहली भारतीय महिला जिनको ऑस्कर पुरस्कार मिला था कौन थी? भानु अथैया थी। कब मिला था इनको? इनको मिला था 1983 में। कब मिला? 1983 में। फॉर फिल्म, कौन सी फिल्म के लिए मिला? गांधी। कौन सी फिल्म? गांधी फिल्म के लिए मिला था, ठीक है। भारत में प्रथम टेलीविजन कार्यक्रम का प्रसारण किस वर्ष हुआ था? भारत में प्रथम टेलीविजन कार्यक्रम का प्रसारण किस वर्ष हुआ था? ए ऑप्शन है हमारा उन्नीस सौ उनसठ, बी ऑप्शन है उन्नीस सौ सत्तावन, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ पैंसठ या डी ऑप्शन है हमारा उन्नीस सौ छिहत्तर। तो कब हुआ था? ये हुआ था हमारा उन्नीस सौ उनसठ में। डेट भी दी गई है, पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को हुआ था। कब हुआ था? और उन्नीस सौ उनसठ में जब इसका प्रसारण हुआ था तब इसका नाम क्या था? तब इसका नाम था टेलीविजन इंडिया। क्या नाम था इसका? टेलीविजन इंडिया। लेकिन 1975 में, 1975 में इसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया? दूरदर्शन रख दिया गया। क्या रख दिया गया? दूरदर्शन, ठीक है।
ठीक है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन है हमारा तीन मार्च, बी ऑप्शन है वन जून, सी ऑप्शन है हमारा इलेवन जुलाई या डी ऑप्शन है हमारा सेकेंड अगस्त। ठीक है, तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही होने वाला है? ऑप्शन हमारा सही होगा ग्यारह जुलाई। कौन सा? ग्यारह जुलाई हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा भी अन्य और डेट्स भी दी गई हैं। ठीक है, तीन मार्च ले लें तो ये क्या होता है हमारा वर्ल्ड हियरिंग डे। ठीक है, वन जून अगर ले लें तो ये कौन सा होता है हमारा ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स, यानी कि पेरेंट्स का वैश्विक दिवस होता है। ठीक है, सेकेंड ऑफ अगस्त को हमारा कोई भी महत्वपूर्ण दिन नहीं होता है। ठीक है, तो इसको जाने देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये पांच हमारे जो शुरू के क्वेश्चन थे वो किसके थे? वो हमारे थे जीके के। ठीक है, अब जो हमारे पांच क्वेश्चन आने वाले हैं वो कौन से होंगे? साइंस के होंगे। किसके होंगे? सामान्य विज्ञान के होंगे। ठीक है, तो पढ़ना शुरू करते हैं। निम्न में से कौन ऊष्मा का कुचालक है? यानी कि किसके अंदर ऊष्मा प्रवाहित नहीं हो सकती, किसको पार नहीं कर सकती। ठीक है, ए है हमारा चांदी, बी है तांबा, सी है कांच और डी है एल्यूमिनियम। ठीक है, तो ये तीनों जो हैं ए, बी और डी, ये क्या है? ये हमारी धातु है, लेकिन कांच हमारा धातु नहीं है। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऊष्मा का कुचालक कौन होगा? कांच हो जाएगा। कौन हो जाएगा? कांच हो जाएगा। ठीक है, सिरके का रासायनिक नाम क्या है? सिरके का रासायनिक नाम क्या है? ए ऑप्शन है हमारा एसीटोन, बी ऑप्शन है हमारा एसिटिक एसिड, सी ऑप्शन है एथेनॉल या डी ऑप्शन है हमारा फॉर्मेल्डिहाइड। ठीक है, तो सिरके का रासायनिक नाम क्या होता है? Acetic acid. सिरके को क्या बोलते हैं? Acetic acid. इसका फॉर्मूला क्या होता है? C H three C double O H. इसको बोलते हैं हम एसिटिक एसिड या फिर सिरका भी बोल सकते हैं। ठीक है, पदार्थ की चौथी अवस्था क्या होती है? पदार्थ की जो चौथी अवस्था होती है वो क्या होती है? ए गैस, बी बाष्प, सी प्लाज्मा या फिर डी इलेक्ट्रॉन। तो सबसे पहले हम गैस की अवस्था के बारे में जानते हैं। तो गैस की मुख्य रूप से कितनी अवस्थाएं होती हैं? तीन अवस्थाएं होती हैं जो हमने पढ़ रखी हैं, ठोस, द्रव और गैस। लेकिन इसके अतिरिक्त जो चौथी अवस्था होती है उसको हम बोलते हैं प्लाज्मा। क्या बोलते हैं? प्लाज्मा। तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही होने वाला है? ऑप्शन नंबर सी। गैस की चौथी अवस्था कौन, सॉरी, पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी होती है? प्लाज्मा होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? ठीक है, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो हमें एक ही चीज याद रखनी है कि दो विटामिन हैं सिर्फ ऐसी जो जल में घुलनशील हैं, बाकी जो बची हुई विटामिन हैं वो जल में नहीं घुलती हैं। ठीक है, तो वो जो दो विटामिन जो जल में घुलनशील हैं वो कौन कौन सी हैं? एक होती है हमारी बी और एक होती है हमारी सी, जो जल में घुलनशील हैं। ठीक है, तो ए ऑप्शन हमारा विटामिन ए, बी ऑप्शन है विटामिन सी, सी है विटामिन डी और डी है विटामिन के। ठीक है, तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही होने वाला है? सी। कौन सा? सी। अगर बी भी दे रखा होता तो इसमें दोनों का ऑप्शन होता। ठीक है, हंसाने वाली गैस नाइट्रस ऑक्साइड का सूत्र, यानी कि जिसको बोलते हैं हम लाफिंग गैस, उसका फॉर्मूला पूछ रहे हैं। ठीक है, तो उसका फॉर्मूला क्या होगा? ऑप्शन देख लेते हैं। पहला हमारा एन ए एन ओ, दूसरा है एन टू ओ, तीसरा है एन थ्री ओ और हमारा चौथा ऑप्शन है N two S C I. ठीक है, तो इसका फॉर्मूला होता है एन टू ओ, जिसको बोलते हैं हम नाइट्रस ऑक्साइड। क्या बोलते हैं? Nitrous oxide. अब पांच क्वेश्चन हमारे जीके जीएस के हो गए हैं और पांच क्वेश्चन हो गए हैं हमारे किसके? जनरल साइंस के। अब हमारा जो नेक्स्ट सेक्शन शुरू होने वाला है वो है हमारा कंप्यूटर नॉलेज का। किसका? कंप्यूटर नॉलेज का। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का जो मस्तिष्क है वो किसे कहा जाता है? मस्तिष्क का काम क्या होता है? ठीक है, तो मस्तिष्क का काम होता है हमारी इंद्रियों पर काबू रखना। ठीक है, इंद्रियों को चलाना। ठीक है, हम क्या काम करते हैं, कैसे करते हैं, उसको कौन कंट्रोल करता है? मस्तिष्क करता है। ठीक है, तो ए ऑप्शन है हमारा सीडी, बी ऑप्शन है हमारा सीपीयू, सी ऑप्शन है मॉनिटर और डी ऑप्शन है हमारा फ्लॉपी डिस्क। ठीक है, तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही होने वाला है? ये हो जाएगा हमारा सीपीयू, यानी कंप्यूटर का मस्तिष्क किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है हमारा सीपीयू को। ठीक है, अब सीपीयू के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सीपीयू की फुल फॉर्म क्या होती है? Central processing unit. क्या होती है ये? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ठीक है, कंप्यूटर द्वारा डैश इंफॉर्मेशन में प्रोसेस किए जाते हैं, यानी कंप्यूटर द्वारा हम इंफॉर्मेशन में क्या प्रोसेस करते हैं? ए ऑप्शन है हमारा प्रोसेसर, बी है इनपुट, सी है डाटा और डी है हमारा नंबर। तो एक चीज तो हमें पता चल गई कि नंबर तो नहीं ही होने वाला है। अब प्रोसेसर क्या होता है? प्रोसेसर होता है जो प्रोसेस करता है, जो सारे कंप्यूटर्स को प्रोसेस करता है, उसको जो भी चल रहा होता है उसको दिखाता है। इनपुट क्या होता है? जब हम कंप्यूटर में कुछ टाइप करते हैं, उस एंटर दबाते हैं तो जो इनपुट निकल के आता है वही होता है। डाटा क्या होता है? जो इनपुट करके हमें प्रोसेसिंग से मिलता है। तो कंप्यूटर द्वारा इंफॉर्मेशन में प्रोसेस किया जाता है, क्या किया जाता है? डाटा प्रोसेस किया जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है हमारा? सी वाला सही होने वाला है, डाटा। ठीक है। निम्न में से कौन सा इंटरनेट से संबंधित है? ठीक है, ए हमारा टेलनेट, बी है ईमेल, सी है यूपीएस और डी है हमारा मोबाइल। तो कौन सा हमारा इंटरनेट से संबंधित है? तो ये हो जाएगा हमारा यूपीएस। क्या हो जाएगा? यूपीएस। ठीक है, तो थोड़ा सा यूपीएस के बारे में भी जान लेते हैं। अनइंटरप्टेबल, ठीक है, प्रोसेसिंग सिस्टम क्या होता है? पावर, ठीक है। अब इसका काम क्या होता है? यूपीएस का काम क्या होता है? यूपीएस का काम होता है कि जब हमारे कंप्यूटर को मिलने वाली जो बिजली है, जो लाइट है, वो बंद हो जाती है, समाप्त हो जाती है, तो जो यूपीएस होता है वो थोड़े समय के लिए उसको क्या रखता है? कार्यरत रखता है। ठीक है। निम्न में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है? ठीक है, ए ऑप्शन है हमारा ब्लेज पास्कल, बी ऑप्शन है जोसेफ जैक्यूड, सी ऑप्शन है हरमन होलोरिथ या डी ऑप्शन है हमारा चार्ल्स बेबेज। तो कंप्यूटर का जो पितामह है, जो जनक है, वो किसको कहा जाता है? ये बोला जाता है आप चार्ल्स बेबेज को। इसको बोला जाता है चार्ल्स बेबेज को। निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर का एक प्रकार है? ए है हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर, बी है अनुप्रयोग सॉफ्टवेयर, सी है हमारा प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर, ये डी हो जाएगा हमारा ये सभी। तो ये तीनों ही जो हैं वो हमारे सॉफ्टवेयर के प्रकार हैं। तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होने वाला है? डी ऑप्शन सही होने वाला है, ये सभी। ठीक है।
अब नेक्स्ट जो टेन क्वेश्चन आने वाले हैं वो आपको मिलने वाले हैं मैथमेटिक्स के सेक्शन से, ठीक है। तो शुरू करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन दे रखा है, पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे, उसके बाद ही हम करना शुरू करेंगे। पहले हमें जो क्वेश्चन में दे रखा है वही हमको लिखना है। एक वस्तु 120 में खरीदी, खरीदना क्या होता है? क्रय मूल्य, ठीक है। तो क्रय मूल्य को बोलते हैं कॉस्ट प्राइस, तो ये हो गया हमारा सीपी, ठीक है। कितने में खरीदी? 120 रुपए में खरीदी और 160 रुपए में बेची गई। बेचना क्या होता है? विक्रय मूल्य। तो सेलिंग प्राइस क्या हो गया? 160 रुपए। अब ये बोल रहे हैं तो लाभ प्रतिशत कितना होगा? क्या होगा? लाभ प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमें प्रॉफिट पता होना चाहिए कि कितना हुआ। तो प्रॉफिट बराबर क्या होता है? प्रॉफिट हमें कब होगा? प्रॉफिट हमें तब होगा जब हम किसी वस्तु को कम दाम में खरीदेंगे और उससे खरीदे हुए दाम से ज़्यादा में बेच देंगे, तब हमें क्या होगा? प्रॉफिट होगा। तो हमने 120 में खरीदी और कितने में बेच दी? 160 में बेच दी, तो प्रॉफिट ही हुआ हमें, ठीक है। तो प्रॉफिट बराबर हो जाएगा आपका एसपी माइनस सीपी, यानी बेचा हमने कितने में है? 160 में, और खरीदा कितने में था? 120 में, तो हमें कितने का हुआ? 40 रुपए का क्या हो गया? प्रॉफिट हो गया। लेकिन हमसे पूछ क्या रहे हैं, ये भी हमें सवाल में पता करना होगा। लाभ प्रतिशत पूछ रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं? लाभ प्रतिशत। तो लाभ प्रतिशत बराबर होता है जो भी हमें लाभ हुआ है और उसके नीचे लिखने वाले हैं क्या? क्रय मूल्य। लाभ या हानि जो भी हम निकालेंगे, लाभ प्रतिशत या फिर हानि प्रतिशत जो भी हम निकालेंगे वो किसके ऊपर निकालेंगे? क्रय मूल्य के ऊपर निकालेंगे। और कितने से गुणा कर देंगे? 100 से गुणा कर देंगे। तो लाभ हुआ हमें 40 का और खरीदी थी हमने कितने में? 120 रुपए में, ठीक है। 100 से गुणा हो गई, ठीक है। तीन बार में ये चला गया तो ये आ गया हमारा हंड्रेड अपॉन थ्री, इसको लिख सकते हैं thirty three into one upon three percent, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा? ये हो गया हमारा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा हो जाएगा? Option number D.
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है समानुपात से। किससे? समानुपात से। ठीक है, समानुपात में क्या होता है कि जो प्रथम और चतुर्थ पद का जो गुणनफल है वो बराबर होता है किसके? द्वितीय और तृतीय पद के गुणनफल के। ठीक है, तो गुणनफल कर लेते हैं। अगर हम यहाँ पर x लिख लें, क्या लिख लें? X मान लें इसको, तो प्रथम की हम करेंगे किससे? चतुर्थ से गुणा। तो ये हो जाएगा हमारा अठारह इंटू पाँच is equal to x into three. ठीक है, ये ऐसा ही लिखा रहने दिया, ये थ्री इधर ले आए और ये आ गया x का मान हमारा। तीन को छः बार में गया, ये हो गया छः पंजा तीस। X का मान कितना आ गया हमारा निकल के? तीस। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब यदि तीन बटा चार ऋण चुकाने पर भी छह सौ ऋण शेष बचता है तो कुल ऋण राशि कितनी है? अब जो हमें फ्रैक्शन दे रखा है पहले हम उसको लिख लेते हैं। हमें फ्रैक्शन दे रखा है कितना? तीन बटा चार। हम लोग ये जानते हैं कि नीचे वाला जो नंबर होता है उसको बोलते हैं हम मूल संख्या। क्या बोलते हैं? मूल संख्या। यानी कि तीन बटा चार ऋण चुका दिया। कितना चुका दिया? तीन बटा चार। यानी कि चार मूल संख्या थी उसमें से हमने तीन चुका दिया है, तो कितना बचेगा हमारा? कितना बचेगा? एक बचेगा। कितना बचेगा? एक। और कितना बच जाता है? 600। तो यानी कि एक बच गया और कितना, एक का मान कितना दे रखा है? 600। मूल संख्या हमारी कितनी है? चार है। तो हम इसको क्या मूल संख्या निकालेंगे तो क्या करेंगे? चार से गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा चौबीस सौ रुपये। कौन सा वाला ऑप्शन सही होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, वह छोटी से छोटी संख्या जिसे 2402 में से घटाने पर पूर्ण वर्ग बन जाए। तो ये हमारा वर्ग और वर्गमूल चैप्टर से है। ठीक है, तो वर्गमूल हम कैसे निकालते हैं? एक तो हम निकालते हैं गुणनखंड विधि से और एक निकालते हैं हम भाग विधि से। ठीक है, तो मैं आपको बताने वाला हूं भाग विधि। ठीक है, क्योंकि उसी से ये इजी पड़ने वाला है। सबसे पहले जो संख्या हमें दे रखी है हम उसको लिख लेंगे। ठीक है, फिर क्या करेंगे कि पीछे से वर्ग वर्ग ऊपर कितनी घात लगी होती है? दो। तो कितने के जोड़े बनाएंगे? दो दो संख्याओं के जोड़े बनाएंगे पीछे से। कहां से? पीछे से। तो एक जोड़ा ये बन गया हमारा, एक जोड़ा ये बन गया हमारा। अब जोड़े में कौन सी संख्या आ रही है? 24। तो 24 के पहले कौन सा वर्ग आ रहा है हमको ये चेक करना है। 24 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 24 से कम से कम संख्या पर कौन सा वर्ग आ रहा है। तो 2 का वर्ग 4, 3 का वर्ग 9, 4 का वर्ग 16 हो गया और 5 का वर्ग 25 हो गया, तो वो क्या हो गया? ज़्यादा हो गया। तो हम कौन सा लेंगे? 4 का वर्ग। एक चार यहाँ लिखेंगे और एक चार यहाँ लिखेंगे, तो 4 चौक कितना हो जाएगा? 16 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 16 हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करते हैं, अगर हमारा आगे वाली संख्या बची हुई है तो जितने से हमने जो वर्ग में हमने लिखा था, ठीक है, उतना ही हम उसमें जोड़ लेते हैं। तो इसमें जोड़ लेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 8। क्या आ जाएगा? 8। अब इसको लिख लेते हैं, 24 में से 8 गया, 16 गया, गया कितना बचा यहाँ पे? 8 बचा। कितना बचा बेटा? 8। अब जोड़े से ही संख्या को उतारेंगे, 0 2 उतार लिया। अब हमें यहां पर एक ऐसी संख्या लिखनी है जिसकी उतने से ही गुणा करके इसके पास का मान आए। ठीक है, जैसे मैं लिखूं अगर 81, यहां पर 8 के आगे 1 लिख दिया तो ये कितना हो गया? 81 हो गया। अब 81 की गुणा इसी संख्या से होगी, यानी 81 एकम 81। तो हमें इसी के पास वाली कोई ऐसा नंबर आ जाए उससे हमें गुणा करनी है। ठीक है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर 9, 9 लिख दिया तो ये हो गया हमारा 89। अब 9 नेमा 81, तो लास्ट का इकाई का अंक 1 मिल रहा है तो हमारे 2 के पास का है। ठीक है, तो यहाँ पर भी 9 लिख देंगे और 89 नेमा करेंगे तो कितना आएगा? 801 आएगा। कितना आएगा? 801, शेष बच जाएगा 1। कितना बच जाएगा? 1। तो क्या घटा दें कि ये पूर्ण वर्ग बन जाए, तो 1 घटाने पर ही, क्या घटाने पर? 1 घटाने पर ही ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा। अगर ये 1 नहीं होता, यहाँ पर 1 हो जाता और ये पूरा कट जाता तो ये कितने का? 49 का पूर्ण वर्ग बन जाता। ठीक है, तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा हमारा? इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1। कौन सा? 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। अब ये देखने में बड़ा लग रहा है लेकिन ये है नहीं बड़ा। आप देखिए मैं इसको कैसे करता हूँ। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप करेंगे। एक भिन्न दे रखी है और उसका जो हर है वो अंश से 2 अधिक है, यानी कि अगर कोई भिन्न है, अगर उसका मैं अंश x मान लूं तो हर कितना हो जाएगा? X अपॉन टू। कितना हो जाएगा? X अपॉन टू। इसको मैं डाल देता हूं 1 इक्वेशन। ठीक है, अब सेकंड में क्या बोल रहे हैं, यदि भिन्न के अंश में एक की कमी कर दी जाए।
यानी कि जो भिन्न है इसमें एक की कमी कर दी जाए, किसकी? एक की कमी कर दी जाए तो भिन्न कैसा हो जाता है? दो बटा तीन हो जाता है। भिन्न तथा अंश, भिन्न के अंश तथा हर का योग क्या होगा? ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर लेंगे कैंची की, ठीक है, तो ये बन जाएगा हमारा three x minus three is equal to two x plus four. ठीक है, तो ये थ्री एक्स ऐसा ही रहा, ये टू एक्स प्लस का इधर आके किसका हो जाएगा? माइनस का, तो three two three x minus two x is equal to x, और ये चार इधर ही रहेगा, ये माइनस का तीन उधर जाएगा, किसका हो जाएगा? प्लस का, तो ये हो जाएगा four plus three is equal to seven. अब फ्रॉम इक्वेशन वन, ठीक है, इक्वेशन वन क्या है? X upon x plus two, तो ये क्या हो गया हमारा seven upon seven plus two क्या हो गया? नाइन हो गया। तो हमारी भिन्न जो मूल भिन्न थी वो निकल के आ गई, कितनी आ गई? सेवन अपॉन नाइन। अब पूछ रहे हैं कि अंश तथा हर का योग क्या होगा, तो अंश तथा हर का योग क्या होगा? सात और नौ, नौ और सात को जोड़ेंगे तो क्या आएगा? सोलह आएगा। क्या आएगा? सोलह आएगा। तो कौन सा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा? Option number B is the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक्स क्यूब प्लस ट्वेंटी सेवन के गुणनखंड हैं, इसको हमें गुणनखंड में तोड़ना है। तो ये एक्स क्यूब तो ऐसे ही लिखा हुआ है, क्या हम सत्ताईस को भी क्यू में लिख सकते हैं? क्यों नहीं लिख सकते? तीन का क्यू होता है सत्ताईस, किसका क्यू हो जाता है? तीन का क्यू हो जाता है। अब आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, A cube plus B cube is equal to A plus B into A square plus B square minus A B, तो यही हम इसमें लगा देंगे। तो ए प्लस बी किया तो ये आ गया हमारा एक्स प्लस थ्री और ए स्क्वायर यानी कि x square, B square, B का मान कितना है तीन, तो यहाँ पर नौ और माइनस का थ्री इंटू एक्स। तो फाइनली हमारा क्या निकल के आ गया, x plus three into x square plus nine minus three x. ये हमारा निकल के आ गया इक्वेशन। इसके गुणनखंड क्या होंगे, ये होंगे। तो कौन सा वाला ऑप्शन सही लग रहा है इसमें? सी। कौन सा? सी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होने वाला है? सी।
अब ये बोल रहे हैं कि x, x प्लस टू और x प्लस फोर अगर अभाज्य संख्याएं हैं तो x का मान क्या है। तो इसको हम ऑप्शन से करेंगे। किससे करेंगे? ऑप्शन से। तो सबसे पहले हम तीन लगाकर देखते हैं। तो तीन लगाया तो x की जगह पर तीन आ गया, x प्लस टू किया तो तीन प्लस दो कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। और उसके बाद तीन प्लस चार कितना हो जाएगा? सात आ जाएगा। तो ये हमारी अभाज्य संख्याएं आ गई निकल कर। अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं? वे संख्याएं जो केवल स्वयं से और एक से विभाजित होती हैं, वो संख्याएं कहलाती हैं हमारी अभाज्य संख्याएं। तो ये तीन पाँच सात जो है ये केवल एक से विभाजित होगी और स्वयं से विभाजित होगी। चलिए अब दूसरा वाला भी ऑप्शन रख के देख लेते हैं। तो दो रख दिया, ठीक है, तो ये तो आ गया। उसके बाद अगर दो प्लस दो करेंगे तो क्या आ जाएगा? चार आ जाएगा। और दो प्लस चार करेंगे तो छः आ जाएगा। तो ये तो सब निकल के आ रही, तो ये वाला ऑप्शन तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, तीन। क्या हो जाएगा? एक्स का मान कितना होगा? तीन। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन आया आपका समुच्चय से। ठीक है, ये बोल रहे हैं ए का मान समुच्चय में दे रखा है इतना, दो चार छः सात, ठीक, और बी का मान कितना दे रखा है? छः सात आठ नौ, ठीक। अब देखिए ये कह रहे हैं कि b माइनस ए, यानी कि b माइनस ए करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा छः सात आठ नौ, ठीक, माइनस दो चार छः सात, ठीक। अब जो सेम संख्याएं होती हैं वो एक दूसरे में से माइनस हो जाएंगी, तो ये भी माइनस हो गई और ये भी माइनस हो गई। अब ये दो संख्याएं बची हैं। अब हमें ये देखना पड़ता है कि हम किस में से किसको घटाने को बोल रहा है। तो हमारा जो प्लस वाला होता है वो ही फर्स्ट आता है, ठीक है। तो प्लस में हमारा क्या आ रहा है? बी आ रहा है। तो कौन सी वाली संख्या हो जाएंगी? आठ और नौ, वो वाला घट जाएगा पूरा ही, ठीक है। तो कौन सा हमारा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा औसत से। ये बोल रहे हैं कि संख्याओं 18, 17, एक्स, 27 और 29 का जो औसत दे रखा है वो कितना है? 23 है। तो x का मान बताना है। तो औसत बराबर होता क्या है? औसत बराबर होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। क्या होता है औसत बराबर? पदों का योग बटे पदों की संख्या। औसत हमें कितना दे रखा है? औसत दे रखा है हमें तेईस। पदों का योग देख लें भैया, अठारह प्लस सत्रह प्लस एक्स प्लस तेईस प्लस उनतीस। और कितने पद हैं टोटल? एक दो तीन चार पाँच। कितने हैं? पाँच। कितने हैं? पाँच। ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये इधर आ जाएगा तो ये आ जाएगा हमारा 115 बराबर, ये x ऐसा ही रहेगा, ठीक है। और ये आ जाएगा हमारा सतासी। कितना आ जाएगा? सतासी। इन सबको जोड़ेंगे तो कितना आएगा? सतासी। तो ये 115 ऐसा ही रहेगा, ये प्लस का सतासी इधर क्या का हो जाएगा? माइनस का, और ये हो गया हमारा x। अब x की वैल्यू निकाल देंगे, ठीक है, निकाल देंगे नहीं निकाल देंगे? ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को 20 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की जो चाल है वो क्या होगी? ठीक है, 100 मीटर लंबी जो रेलगाड़ी है, तो एक बात आप जान लें कि जो रेलगाड़ी की लंबाई होती है वो उसकी तय की गई दूरी के ही बराबर होती है, ठीक है। तो चाल बराबर क्या होगा? चाल निकालनी है हमें, तो चाल बराबर हमारा हो जाएगा दूरी बटा समय। क्या हो जाएगा? चाल बराबर दूरी बटा समय। दूरी कितनी दे रखी है हमें? सौ। कितनी दे रखी है? सौ। और समय कितना दे रखा है हमें? समय दे रखा है हमें बीस सेकंड, ठीक है। तो ये आ गई दूरी हमारी आ जाएगी पाँच मीटर प्रति सेकंड। किसमें? पाँच मीटर प्रति सेकंड। अब रेलगाड़ी की चाल हमें ऑप्शन में किसमें दे रखी है? ये दे रखी है हमें किलोमीटर प्रति घंटा में। तो जब हम मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा से करते हैं तो ये आती है हमारी अठारह बटे पाँच से गुणा हो जाती है।
तो पाँच गुणा अठारह बटे पाँच कर देंगे तो पाँच से पाँच कट गया तो हमारा आ जाएगा अठारह किलोमीटर पर आवर। क्या आ जाएगा? अठारह किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अब बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। जो हमारा खंड एक था उसके हमने 25 के 25 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट। ठीक है, ये आ गया हमारा इंग्लिश का। किसका आ गया? इंग्लिश का। तो ये हमारा एक पूरा पैसेज है। ठीक है, क्या है ये? हमारा पूरा एक पैसेज है। अब जो हमारे 26 से 30 क्वेश्चन होंगे, नंबर 26 से लेके 30 नंबर तक तक के जो क्वेश्चन होंगे वो हमें किससे करने हैं? पैसेज से। किससे करने हैं? इस पैसेज में ही देख के करने होंगे। ठीक है, तो सबसे पहले ये 26 वाला नम-, 26 नंबर वाला क्वेश्चन मैं आपके सामने पढ़ने जा, जा रहा हूँ। ठीक है, urbanisation and industrial, industrialisation has led, यानी कि जो अर्बनाइजेशन है, नगरीकरण है और जो औद्योगिकरण है वो हमें लेड टू यानी कि किस ओर लेकर गया है। तो सबसे पहले हम पीछे चलते हैं पैसेज में, उसी में इसका आंसर छुपा हुआ है। जब हम पैसेज को पढ़ेंगे तो हमें सारे के सारे आंसर मिलते जाएंगे। ठीक है, तो there was a time when the aged were revered in India as symbols of tradition, respect, wisdom and experience. They controlled and guided the destinies of all the members of joint families. अब हमारा क्वेश्चन वाला पार्ट शुरू हो गया। Urbanization and industrialization has led to the breaking up of joint family system, यानी कि जो साथ में रहने का, जो पहले के जो परिवार थे वो साथ में रहते थे, ज्वाइंट फैमिली में रहते थे। जो औद्योगिकरण हुआ है और नगरीकरण हुआ है उससे क्या हुआ है कि वो जो परिवार हैं वो अब अलग-अलग हो गए हैं, सेपरेट हो गए हैं। ठीक है, तो इसके ऑप्शन देख लेते हैं हम। ए है हमारा option neglect and stress, B है डिग्रेडेशन ऑफ फैमिलीज, सी है breakup of joint family setup, या डी है नॉन प्रोडक्टिव एंटिटी। तो हमने पैसे से पढ़ चुके हैं ये वाला, तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होने वाला है हमारा? Breakup of joint family setup. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, elderly people are getting neglected, यानी कि जो बूढ़े व्यक्ति हैं वो निग्लेक्टेड हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? निग्लेक्टेड, यानी कि नकारे जा रहे हैं, उनको, उनके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। Because of the joint family system, because of nuclear setup of families, because of their age, because of their ailing health. ठीक है, तो पीछे पढ़ेंगे। ठीक है, ठीक है, अब देखिए आ गया यहाँ पे हमारा, many elderly people get neglected because of, किसके कारण? The nuclear setup of families. किसके कारण? The nuclear setup of families. ठीक है, तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? हमारा ऑप्शन हो जाएगा बी। कौन सा? B, because of nuclear setup of families. ठीक, 28 क्वेश्चन है, we should behave more responsibly and revise our. अब ये हमारा मोरल सपोर्टिव क्वेश्चन है कि we should behave more responsibly and revise our, हमें और अधिक जिम्मेदारी दिखानी चाहिए और हमें रिवाइज आवर, हमें अपनाना चाहिए हमारा क्या? A past, B moral values, C behaviour and conduct, या डी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस। तो हमें क्या अपनाना चाहिए? हमारी मोरल वैल्यूज। जब आप पैसेज पढ़ेंगे तो इसको आपको आंसर वो भी मिल जाएगा। ठीक है, तो क्या हमें अपनाना चाहिए? हमारी मोरल वैल्यूज, जो हमारी पुराने जो संस्कार हैं हमें उनको अपनाना चाहिए कि पहले के हमारे जो लोग हैं, बड़े बूढ़े लोग हैं, वो किस प्रकार ज्वाइंट फैमिली में रहते थे, मिलजुल कर रहते थे, कोई भी ईर्ष्या का भाव नहीं था। ठीक है, उस प्रकार से। नेक्स्ट है the only peaceful place left for the aged is, यानी कि केवल एक वही एक ऐसा शांतिपूर्ण स्थान बचा हुआ है फॉर द एज्ड एज, यानी बड़े बूढ़े व्यक्तियों के लिए कौन सा स्थान बचा हुआ है? Their native place, their parents home, old age home या ऑर्फनेज। तो नेटिव प्लेस, उनका नेटिव प्लेस तो कोई होता नहीं है, ठीक है। देयर पेरेंट्स होम, जब वो खुद ही बूढ़े हो गए हैं तो उनके पेरेंट्स कहाँ से होंगे बताइए आप, ठीक है। तो ये भी हमारा ऑप्शन नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। तो कहाँ जाएँगे वो? ओल्ड एज होम में जाएँगे। ऑर्फनेज क्या होता है? ऑर्फनेज तो अनाथ लोगों के लिए, अनाथ बच्चों के लिए होता है, ठीक है। तो इससे हमारा कोई मतलब नहीं है। तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा? ओल्ड एज होम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who was seen as symbols of tradition, respect and experience.
ठीक, यानी कि किन लोगों को देखा जाता है symbols of tradition, respect and experience, किनके पास परंपरा होती है, सम्मान होता है और अनुभव होता है, किनको उस नज़र से देखा जाता है? जो हमारे एज्ड लोग जो होते हैं, हमारे परिवार के बड़े सदस्य जो होते हैं, उनको इस दृष्टि से देखा जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट 31 से 35 फिर से एक और पैसेज मिलेगा आपको, उसमें भी आपको इसी पैसेज को देखकर क्वेश्चन आंसर देने हैं। ठीक है, तो पहला हमारा क्वेश्चन है what is the positive aspect of today's generation, यानी कि आज की जो जनरेशन है, करंट की जो जनरेशन है, उसका सकारात्मक विचार क्या है, एस्पेक्ट क्या है, उसके सकारात्मक गुण क्या है। तो उसका सकारात्मक गुण ऑप्शन ए है they were more intelligent and hard working, वे बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, बुद्धिमान हैं और मेहनती हैं। They are more into fashion and time pass, वे बहुत ही ज़्यादा फैशनेबल हैं और टाइम पास हैं। They have the power to work less and get more, उनके पास कम कार्य करने की और अधिक पाने की क्षमता है। ठीक है, the youth now knows what he has to do, या फिर यूथ को पता है, हमारे युवाओं को पता है कि हमें क्या करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पीछे जाएँगे और पैसेज को पढ़ना शुरू करेंगे। The modern youth are more intelligent and hard working than the previous generations, जो नई युवा शक्ति है वो और अधिक बुद्धिमान है और हार्ड वर्किंग है पिछली जनरेशन से। तो पहले का आंसर मिल गया हमें। ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा पहले का आंसर? पहले का आंसर हो जाएगा हमारा option number A, they are more intelligent and hard working. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा academic qualification is seen as an achievement which adds to the problem due to, यानी कि एकेडमिक क्वालिफिकेशन जो है, जो हमारी एकेडमिक क्वालिफिकेशन है वन टू एट्थ या one to twelfth, is seen देखी जाती है एन अचीवमेंट, एक अचीवमेंट की तरह, विच एड्स जो जोड़ती है to the problem due to, किस तरह की समस्या से, किस तरह की समस्या को जोड़ती है। तो पीछे इसका आंसर दे रखा होगा, हम पीछे पढ़ेंगे। ठीक है, increasing their academic qualification, some of them secure high percentage of marks versus most of them get average of below average marks. Since the number of aspirants for a job is much higher than the number of vacancies, most of the young boys and girls do not get any employment. This causes the problems of educated unemployment and depression among the youth. ठीक है, The problem of the educated employment unemployment can be solved partly through proper guidance and counseling and partly through grooming. Young students often disregard the advice of their parents and go on imitating their peers. ठीक है, अब हमारा क्वेश्चन आने वाला है जो आंसर है उसका। ठीक है, ये देखिए, अनएजुकेटेड और सेमी कंडक्टेड पेरेंट्स, यानी कि जो अनएजुकेटेड हैं, जो बिना पढ़े लिखे अनपढ़ जो पेरेंट्स हैं, या फिर जो बहुत ही कम कम पढ़े हुए पेरेंट्स हैं, थिंक ऑफ, ऐसा सोचते हैं कि एकेडमिक क्वालिफिकेशन एज अचीवमेंट, यानी कि जो वन से ट्वेल्थ की जो क्वालिफिकेशन है वो उनको एक अचीवमेंट के रूप में लेते हैं। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा सही होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए, अनएजुकेटेड और सेमी कंडक्टेड एजुकेटेड पेरेंट्स। ठीक है, frustration, irritation, anger, indiscipline, arrogance, disillusionment and depression are all the result of, ये किसका रिजल्ट है? ये जो हमें फ्रस्ट्रेशन हो रहा है, उत्पीड़न हो रही है, इरिटेशन, हम चिड़चिड़ापन आ रहा है, गुस्सा आ रहा है, हमारे अंदर अनुशासन नहीं है, हम बहुत ही ज़्यादा एरोगेंस हो गए हैं, हम भ्रमित हो गए हैं और डिप्रेशन में जा रहे हैं, किसके कारण? एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि हमारे पास हम पढ़े लिखे हो, पढ़े लिखे होकर भी अनएम्प्लॉयमेंट है, हम बेरोजगार हैं पढ़े लिखे होकर भी। ठीक है, 34 है, suggest a suitable title for this extract, यानी कि जो ऊपर स्टेंजा दिया हुआ है उसके लिए सबसे अच्छा सूटेबल क्या रहेगा टाइटल? तो ए है हमारा educated, unemployment, education, a revolution, fight for power या प्रोफेशनलिज्म। ठीक है, तो क्या लग रहा है आपको? जाहिर सी बात है अगर आपने एक बार इस पैसेज को पढ़ लिया है तो आप डायरेक्ट ही बता देंगे कि इसका ऑप्शन ए सही होने वाला है, एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड। ठीक है, 35 है, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, यानी कि ये चार जो हमारे सेंटेंस दिए हुए हैं इनको हमें क्या करना है, एक इन तीन इनमें से गलत हैं और चार जो सॉरी तीन इनमें से गलत हैं और जो एक है वो एक सही होने वाला है। ठीक है, तो कौन सा वाला सही होने वाला है? ठीक है, ऊपर वाले स्टेंजा को देखते हुए हमें ये निर्णय लेना है।
ठीक है, इसमें एरर वाला नहीं आ रहा है, ये ऊपर वाले स्टेंजाज को लेकर कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं और उनमें से हमें सही सिलेक्ट करना है। Young students must seek the advice of the school counsellors to select a course, यानी कि जो यंग स्टूडेंट्स हैं उनको सुझाव लेना चाहिए स्कूल काउंसलर से कोई सा भी एक कोर्स सिलेक्ट करने के लिए, या फिर young students must take a course which their friends are opting for. Young students को वो वाला कोर्स लेना चाहिए जो उनके फ्रेंड्स पर भी है, ठीक है। या फिर young students must take a course as a suggested by their parents, या फिर उनको एक ऐसा कोर्स लेना चाहिए जो उनके पेरेंट्स उनको सजेस्ट करें। या फिर young students get the employment easily, जो यंग स्टूडेंट्स हैं उनको इजीली एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है क्या? तो ये तो हुआ ही नहीं। और पेरेंट्स से भी नहीं, क्योंकि हमारे जो पेरेंट्स हैं वो या तो ऊपर पैसेज के हिसाब से या तो अनएजुकेटेड हैं या फिर कैसे हैं, सेमी कंडक्टेड हैं, ठीक है। तो ये भी हमारा नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, क्योंकि भैया फ्रेंड्स के साथ थोड़ी ना जाना है, फ्रेंड्स ज़िंदगी भर साथ थोड़ी ना देंगे। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। यंग स्टूडेंट्स यानी कि जो युवा प्रतिभा है, युवा जो परीक्षा जो अभ्यर्थी हैं, उनको कैसा कोर्स सिलेक्ट करना चाहिए जो उनके स्कूल काउंसलर उनको सजेस्ट करें, उनको एक ऐसा कोर्स लेना चाहिए, ठीक है। अब आ गया हमारा नेक्स्ट, ठीक। अब ये आ गए हमारे ग्रामर से, ठीक। 36 to 38 fill in the blanks using the correct article, यानी कि हमें क्या भरना है इसमें, आर्टिकल भरना है। आर्टिकल क्या होते हैं, ठीक है। आर्टिकल, आर्टिकल को बोल, आर्टिकल क्या होते हैं, आर्टिकल इनको हम डिटर्मिनर्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिटर्मिनर्स भी बोलते हैं। अब आर्टिकल कितने होते हैं? दो तरीके के होते हैं। एक तो होता है हमारा डेफिनेट आर्टिकल, क्या होता है? डेफिनेट आर्टिकल, और एक होता है हमारा इनडेफिनेट आर्टिकल, ठीक, ठीक है। डेफिनेट क्या होता है? द, और इनडेफिनेट क्या होते हैं? ए और एन, ठीक है। द किसके लिए यूज करते हैं? जब हमारा कोई डेफिनेट होता है, एक चीज जो निश्चित होती है उसके लिए द लगाते हैं। और हिंदी वर्णमाला के उच्चारण के अनुसार जो हमारा स्वर होते हैं उनके अनुसार हम लगाते हैं ए और एन, ठीक है।
तो शुरू करते हैं। Doctor Radhakrishnan was dash more famous philosopher than a politician. ठीक है, तो जो डॉक्टर राधाकृष्णन थे वॉज ए आएगा द, बी एन सी ए या फिर डी नो आर्टिकल। तो वॉज ए आएगा, क्या आएगा? A. Was a more famous famous philosopher, एक ज्यादा अत्यधिक प्रसिद्ध फिलोसफर थे देन आ पॉलिटिशियन, एक राजनेता होने के साथ साथ। ठीक, नेक्स्ट है higher you go colder it is. तो इसमें कौन सा आएगा? ए द या फिर दा दा या फिर ए एन या फिर एन द। तो ये आएगा हमारा द हायर यू गो, यानी कि जितना ऊंचा तुम जाओगे द कोल्डर इट इज, उतना ही ठंडा होता चला जाएगा। हम पहाड़ों पर जितना ऊंचा चले जाते हैं उतना ही ठंडा होता चला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है the eggs are sold by dozen. ठीक, अब इसमें हमें आर्टिकल भरना है। ठीक है, ए है हमारा, फिर एन, फिर द और फिर नो आर्टिकल। ठीक है, the eggs are sold by the dozen, किसके हिसाब से बेचे गए हैं? जो अंडे हैं वो किसके हिसाब से बेचे गए हैं? डजन के भाव से। ठीक है, अब ये आ गए हमारे पैराजम्बल। क्या आ गए? Parajumble. Rearrange the following in the correct sequence to form a meaningful sentence, यानी कि ए बी सी डी ये हमें चार सेंटेंसेस दिए हुए हैं और इनको हमें एक ऐसे क्रम में लगाना है जिससे इनका एक मीनिंगफुल सेंस निकल सके। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि शुरुआत हम जहाँ तक है नाउन या प्रोनाउन से हमारी शुरुआत हो रही हो, तो इसमें से कौन सा एक ऐसा सेंटेंस है जिसकी शुरुआत जो है वो नाउन या प्रोनाउन से हो रही है, तो वो है हमारा सी वाला द वेदर। क्या है? The weather. The weather becomes cool and pleasant. मौसम जो है कैसा हो रहा है? कूल एंड प्लीजेंट, ठंडा और सुहावना। ठीक, तो हम देखेंगे कि सी से कौन सा शुरू हो रहा है, तो एक तो सी से शुरू हो रहा है ए वाला, एक हो रहा है डी वाला, तो ये दोनों तो नहीं होंगे। ठीक है, अब the weather becomes cool and pleasant, फिर आएगा आपका फॉर सम टाइम, थोड़े समय के लिए। Though there is humidity in it for which is troublesome. तो कौन सा वाला हो जाएगा हमारा? डी वाला हमारा ऑप्शन जो है वो एकदम करेक्ट होने वाला है। ठीक है, फिर से आ गया। ठीक है, arrange the given in a logical order to form a meaningful sentence. ठीक, P Q R S, often disheartened, face failures, when we, we are. ठीक, तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे, तो कहाँ से शुरू करेंगे हमें देखना होगा। सबसे पहले हम इससे शुरू करते हैं। तो अगर हम ये कर दें कि we are face failures when we often disheartened, तो इसका कोई मिस सेंस नहीं निकल रहा है। ठीक है, लेकिन हम when we से शुरू करके देखते हैं। When we face failures, यानी कि जब हम असफलताओं का सामना करते हैं, वी आर ऑफन डिसहार्टेंड, तब अक्सर हमारा दिल जो है क्या हो जाता है, टूट जाता है। तो कौन सा वाला हमारा सही हो जाएगा? R Q, R Q S P, C वाला जो हमारा ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। अब देखिए आप, ये आ गए हमारे एरर। इसमें हमें एरर को स्पॉट करना है। चार पार्ट्स में ये दिया हुआ है, ये ए है इसका, ये बी है और ये सी है और ये डी, यानी कि नो एरर। एक पार्ट में इसके एरर है, वो पार्ट हमें देखना है। The vaccine when hit the Indian market is dodged by controversy. तो क्या गलत लग रहा है हमें इसमें? सबसे पहले हम देखेंगे वर्ब। क्या देखेंगे? वर्ब। तो वर्ब हमारी ये, ये तो हो गई हमारी हेल्पिंग वर्ब और ये हो गई हमारी मेन वर्ब। मेन वर्ब हमारी पास्ट फॉर्म में दी हुई है। मेन वर्ब हमारी कौन सी फॉर्म में दी हुई है? मेन वर्ब भैया हमारी पास्ट फॉर्म में है। तो क्या यहाँ पर ये प्रेजेंट आएगा? नहीं, क्या आ जाएगा? इज की जगह पर क्या आ जाएगा? वॉज। क्या आ जाएगा? Is, is replaced by was. ठीक है, अब नेक्स्ट फिर से एरर है, his son is working very hardly. ठीक, उसका जो बेटा है वो बहुत ही कठिन परिश्रम कर रहा है। लेकिन एक मिनट, ये हमें क्या दे रखा है? हार्डली। क्या दे रखा है? हार्डली। कठिन परिश्रम को क्या बोलते हैं? Very hard, working very hard. Hardly का सेंस तो नेगेटिव में होता है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? और ये हमारा क्या है? एडजेक्टिव भी है। हार्डली क्या है? एडजेक्टिव है, और जबकि ये तो हमारा पहले ही आ चुका है, ठीक है, ये एडवर्ब आ चुका है, तो उसके बाद एडजेक्टिव तो नहीं आएगा, तो ये क्या हो जाएगा? Hardly is replaced by hard, यानी कि हार्डली की जगह हम क्या यूज करने वाले हैं? हार्ड यूज करने वाले हैं, ठीक है। The company has, the company has ordered some very some new equipments, फिर नो एरर, ठीक है। तो कंपनी हैज ऑर्डर्ड, तो सबसे पहले हम देखेंगे वर्ब। वर्ब हमारी हैज है, ऑर्डर्ड भैया थर्ड फॉर्म लगी हुई है, तो हमारा जो ए सेक्शन है उसमें कोई भी गलती नहीं है। सम ये बी ऑफ बी सेक्शन है, इसमें भी हमारा सही है, इसमें भी कोई गलती नहीं है। न्यू ये भी ठीक है। इक्विपमेंट्स, इक्विपमेंट्स क्या होते हैं? इक्विपमेंट्स है एक अनकाउंटेबल नाउन। क्या है? अनकाउंटेबल नाउन। तो अनकाउंटेबल नाउन कभी भी प्लूरल नहीं होते, तो क्या होगा हमारा? एस हट जाएगा, क्या लिखा जाएगा? इक्विपमेंट। क्या लिखा जाएगा? इक्विपमेंट, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा 44 से 46, fill in the blank with the correct word form of the given options. अब ये हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं, इन्हीं ऑप्शंस में से हमें एक भरना है। वी शुड गो, हमें जाना चाहिए, doing more good than harm, यानी कि हमें किसकी तरफ जाना चाहिए, किसके बारे में सोचना चाहिए, करना चाहिए, मोर गुड देन हार्म, किसी को परेशानी पहुंचाने से ज़्यादा हम क्या करें, उसका कुछ अच्छा करें। तो ए ऑप्शन हमारा ऑन, बी है अबव, सी है अबाउट या डी है टू। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा C, we should go about doing more good than harm. When we go home last evening, जब हम लास्ट इवनिंग अपने घर गए, ठीक है, we found that the guest, हमने देखा या हमने पाया जो गेस्ट थे वो आ चुके थे। अब चुके थे तो क्या हो जाएगा हमारा? हैव अराइव्ड नहीं होगा, ठीक है, या हैज अराइविंग, अराइविंग तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। इज अराइविंग भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि वो आ चुके थे। तो क्या हो जाएगा पास्ट वाला हमारा? हैड अराइव्ड। क्या हो जाएगा? Had arrived. Hypocrites try to appearance, ठीक, हिपोक्रेट्स क्या होते हैं?
हिपोक्रेट्स बोलते हैं कपटी लोगों को, यानी कपटी लोग प्रयास करते हैं, अपीयरेंस, अपीयरेंस मीन्स क्या होता है, दिखावे करने का, यानी कि कपटी लोग जो प्रयास करते रहते हैं किस चीज़ का, दिखावा ही करने का प्रयास करते रहते हैं, क्योंकि उनमें इतना कपट होता है कि वो दिखावा ही कर सकते हैं अच्छे होने का। ठीक है, तो कीप अपॉन यानी कि चालू रखना, कीप ओवर खत्म कर देना, कीप अवे दूर करना, या कीप अप जारी रखना। तो क्या करते हैं, कीप अप, क्या करते हैं, कीप अप। तो क्या हो जाएगा, hypocrites try to keep up appearances. ठीक, choose the correct synonym for the given words. ठीक है, अब आ गया हमारे सिनोनिम और एंटोनियम। ठीक है, दो सिनोनिम मिलेंगे हमें और शायद दो एंटोनियम आगे मिल जाए। ठीक है, तो 47 है इनवेरिएबल। क्या है, इनवेरिएबल। तो इनवेरिएबल का हिंदी मीनिंग होता है आपका अचल, यानी कि जो एक जगह पर स्थिर रहता हो। यूजुअल अधिकतर, यूनिवर्सल ब्रह्मांड का जो भी, कांस्टेंट, कांस्टेंट का मीनिंग भी क्या होता है, स्थिर। क्या होता है, स्थिर, यानी कि अचल। और सिमिलर यानी कि समान। ठीक, तो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, यानी कि कांस्टेंट। कौन सा, कांस्टेंट। अचल का मतलब भी स्थिर होता है, कांस्टेंट का मतलब भी स्थिर होता है, इनवेरिएबल का मतलब भी क्या होता है, स्थिर। इटर्नल, इटर्नल क्या होता है, ठीक है, तो इटर्नल होता है हमारा आंतरिक। क्या होता है, आंतरिक या शाश्वत, अमर। ठीक, तो ए ऑप्शन है हमारा इननंबरेबल, अनमीजरेबल। इन इननंबरेबल मतलब जिसको गिना ना जा सके, अनमीजरेबल जिसको मापा ना जा सके, प्रोलॉन्ज्ड या फिर परपेचुअल। क्या है, प्रोलॉन्ज्ड या फिर परपेचुअल। ठीक है, ठीक है, तो परपेचुअल का मतलब होता है लंबा या फिर बहुत अधिक समय तक रहने वाला, यानी कि बहुत अधिक समय तक रहने वाला। ये भी क्या होता है, शाश्वत, और ये भी होता है लंबा। तो इसके सिमिलर क्या हो जाएगा, परपेचुअल हो जाएगा। ठीक है, अब आ गए हमारे एंटोनियम, ठीक। फोकस, फोकस का मतलब क्या होता है? ध्यान केंद्रित करना या ध्यान एक ही जगह पर होना। डिसअपियर यानी कि छिप जाना, दिखाई ना देना, ठीक। लेयर क्या होता है? परत होता है। लिंक क्या होता है? जुड़ा होना। क्या होता है? जुड़ा होना, ठीक। तो क्या हो जाएगा हमारा इसका? डिस्पर्स। क्या हो जाएगा? डिस्पर्स। फोकस मीन्स केंद्र पर होना और डिस्पर्स मीन्स चारों तरफ होना, ठीक है। इक्विलिब्रियम क्या है? इक्विलिब्रियम, ठीक है। इक्विलिब्रियम क्या होता है? इक्विलिब्रियम का मतलब होता है संतुलन। क्या होता है? संतुलन करना। वर्कआउट, एक्सरसाइज करना, डिस्टर्ब, परेशान करना, अनइवननेस या फिर इम्बैलेंस, ठीक। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा इम्बैलेंस यानी कि असंतुलित, ठीक है। क्या हो जाएगा? असंतुलित, ठीक है। तो ये हमारे पहले प्रैक्टिस सेट मैंने आपको करवा दिया है और 50 के 50 क्वेश्चंस हो गए हैं। आशा करता हूं कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। डेली अपडेट्स लेते रहें और आज से मैं आपको डेली के डेली एक प्रैक्टिस सेट करवाने वाला हूं, तो हमारे साथ जुड़े रहिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, ठीक है। धन्यवाद।